मा कुश्मांडा देती हैं अपने भक्तों को दीर कायू का आशिरवाद और ऐसा माना जाता है कि शृष्टी की रचना भी संपून नहीं हुई थी उस समय चारों और अंधकार था तब देवी माता के इसी सुरूपत वरा ब्रह्मांड का जनम हुआ देवी कुश्मांडा माता अश्ट भुजाओं से युक्त हैं और इनको अश्ट भुजा के नाम से भी चाना जाता है माता भक्तों के कश्ट, रोग, दुख, संतापों का नाश करती हैं माता को को यदि कद्दू से बने पेठे का भोग लगाते हैं तो यह अत्ती शुब होता है माता की पूजन भी दे, सबसे पहले कलश और उसमें उपस्थित देवी देवता का पूजन करें फिर अन्य देवी देवताओं की पूजन करनी चाहिए इनकी पूजा के बाद देवी कुश्मांडा की पूजा शुरू करें इस दिन सुभा जल्दी उठकर शनान कर हाथों में फूल लेकर देवी मा को प्रणाम करना चाहिए और इसके बाद ब्रत और पूजन का संतल्प लेना चाहिए और फिर मा कुश्मांडा सहेत समस्त सापित देवताओं की शुडशोक चार से पूजन करें फिर माता की कथा सुनें इसके मंत्रों का जाप करें और ध्यान करें अंत में आरती उतार कर माता के प्रशाद से भोग लगाएं और सब में प्रशाद वित्रन करें जे माता दी